हेलो एवरिवन वेलकम टू सीख स्टडी स्मार्टली मैं हूं पलजिंदर सिंग एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत कर रहा हूं डियर फ्रेंज आज का जो हमारा टोपिक रहने वाला है वो रहने वाला वर्ल्ड बैंक के ऊपर वर्ल्ड बैंक बहुत ही इंपोर्टन ट के लिए यहां जितने भी जिसके अंदर भी वर्ल्ड बैंक आता है एक अच्छा टोपिक बनता है यहां से कोस्टन पूछ लिए जाते हैं यूजी सी नेट के अंदर भी तो आज इसके अंदर बहुत सारी चीज़ियां जो कवर करने वाले हैं सबसे पहली बात है जैसे सारे को डिटेल में पढ़ने वाले हैं जो भी इस वीडियो को देखें जिन्नों ने पहली बार देखा है यूटुब चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिये बेल आइकन को दबा दीजिये ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहें तो स्टार्ट करते हैं आज की हमारी important class को तो dear friends सबसे पहले बात करते हैं establishment of the world bank ठीक है जी world bank की जब बात करते हैं आपको पता है कि second जो world war हुआ था हमारा उस time पर बहुत सारी economy हमारी क्या होगी थी destroy होगी थी उस time पर जो आपका युद्ध चला था बहुत लंबे time तक चला था और वहां पर जो हमारी प पूरी economy थी destroy हो चुकी थी और वो क्या था एकदम से पूरा तैसनास हो गया था तबाई होगी थी चारों उस time पर क्या था हमें बहुत ही ज़्यादा जुरूरत थी किस चीज की जुरूरत थी economical condition को अच्छा करने की और जितनी भी हमारी economy destroy हुई है उसका reconstruction करने के लिए after the war ठीक है तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए क्या हुआ था उस purpose को fulfill करने के लिए क्या हुआ था कि world bank का formation किया गया था ठीक है कब किया गया था in the year 1944 के अंदर एक conference की थी कहां की थी Britainwood के अंदर जो अमरीका के अंदर है Britainwood के अंदर एक conference की थी और क्या था इफ के अंदर 44 इस countryों ने participation किया था ठीक है चोलिस countryों ने इसके अंदर participation किया था वहां पर India भी गया हुआ था ठीक है जी और वहां पर इन्हों ने जो भी अपनी conference है उसके अंदर दो institution के लिए क्या किया गया था एक तरीके का मतलब मशबरा किया गया था सला की गई थी ठीक है एक समेलन किया गया था कॉन्फरेंस की गयी थी जिसके अंदर से जो आउटपुट निकल कर किया है वो क्या था हमारा आउटपुट वो था कि आप हम इस समेलन के दुरान जो भी हमारी एकनोमी डिस्ट्रोई हुए है वोल्ड वाल के दुआन ठीक है उसके अंदर क्या किया गया था इंटरनेशनल मुनीटरी फंड और इंटरनेशनल बैंक ओफ री कंस्ट्रक्शन एंड ड्वेल्पेंट और जिसका दूसरा नाम क्या रखा है वर्ल्ड बैंक रखा है दो इंस्टिटूट बाहर निकल करके आए थे दो इंस्टिटूट बाहर निकल करके आए थे पहला कौन सा था इंटरनेशनल मुनीटरी फंड जिसको हम आई एम एफ के नाम से भी जानते हैं ठीक है और दूसरा था हमारा World Bank, World Bank को किस नाम से जानते हैं? International Bank for Reconstruction and Development के नाम से इसको जानते हैं देखो the main objective, अगर बात करें देखो दो institute निकल करके आये थे IMF और एक निकल करके आया है हमारा IBRD जिसको International Bank of Reconstruction and Development Bank को ओला जाता है IMF का जो main purpose था, IFM का main जो purpose है, वो हमारा purpose है कि यह क्या करता है was the stabilized exchange rate, जितनी भी stabilized करता है exchange rate को by removing disequilibrium in the balance of payment BOP के उपर ध्यान रखता है ठीक है, BOP का ध्यान रखता है और साथ में क्या करता है जो disequilibrium होता है उनको भी set करता है और exchange rate को अच्छे तरीके से manage करके रखता है और दूसरा इसका का काम रहता है कि short term के लिए जो loan बगारा provide किये जाते है वो भी IMF के द्वारा provide किये जाते है on the other hand देखा जाए the objective of international bank for reconstruction and development इसके लिए क्या था IBRD was the reconstruction of war जो आपने war के दुरान जितनी मी हमारी economic condition है economic position है जो हमारी destroy हो चुकी थी या हमें जो भी fund की जरूरत थी देखो जब भी कोई war बगारा होती है कोई जुद बगारा होता है आपको पता है कि चीजें टूटती फूटती है सारी economy destroy हो जाती एक तरीके से तो उसको दौरा reconstruction करने के लिए उसको पुन निर्मान करने के लिए क्या किया गया था world bank को बनाया गया था इसकी स्थापना कब हुई थी इसकी जो स्थापना सी हमारी 27 दिशंबर 1945 के अंदर इसको क्या किया गया था बनाया गया था ये आप लोगोंने याद रखना है कब बनाया गया था 27 दिसंबर 1945 के अंदर इसको बनाया गया था और इसका जो headquarter था वो कहां पर था इसका जो headquarter है world bank का जिसको IBRD बोला जाता है Washington DC के अंदर है United States के अंदर USA मतलब अमरीका के अंदर है तो आप लोगोंने ध्यान में रखनी है यह basic basic सी चीज़े हैं अभी तक की की जो सबसे पहले क्या हुआ था conference हुई थी कब हुई थी 1944 के अंदर 1944 के अंदर conference हुई थी उस conference के अंदर 44 ही country उने ठीक है ना 44 और 44 44 ही country उने क्या किया था participation किया था और जो उन्हों का जो conclusion या output निकल करके आया था वो क्या निकल करके आया था दो institute इन लोगों ने बनाये थे एक का नाम IMF था International Monetary Fund था दूसरे का नाम क्या था IBRD जिसका नाम World Bank है International Bank for Reconstruction and Development तो इसका headquarter कहां पर है Washington, DC, United State के अंदर USA के अंदर इसका जो है आपका पूरे का पूरा जो headquarter है दोनों का तो उसके बाद बात करते हैं कि इसका formation कब हुआ था देखो मैंने बताया कि July 1944 के अंदर जो meeting हुई थी जो गठन हुआ था formation इनका था 1944 के अंदर July के अंदर हुआ था ठीक है July के अंदर हुआ था इसका जो main जो establishment थी कब ये existing के अंदर आया था कब इसका बना था वो क्या थी हमारी 27 December 1945 था ठीक है formation के अंदर July 1944 के अंदर आज से 77 साल पहले की बात है ये तब इसका क्या किया था World Bank का establishment किया गया था टाइप कैसा है World Bank का या IBRD का International Bank of Reconstruction and Development का International Financial Organization इसका टाइप है मतलब इस तरीके के टाइप का है कि finance को पूरे International Level के उपर एक तरीके से handle करके रखता है Headquarter Washington, DC, United State के अंदर है Member Country के अगर बात की जाएं तो Member Country World Bank के अंदर कितनी है मतलब पूरी की पूरी वो जो हमारी country है IBRD के अंदर 189 country है और IDA जो की World Bank Groups का एक टाइप है तो इसको भी हम World Bank Group की next video के अंदर आपको मैं अच्छे से करवाऊंगा उसके अंदर कितने है IDAR के अंदर और IDAR का फुल नाम क्या होता है यह आप लोग कमेंट के अंदर बता देना अगर जिसको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ International Development Association इसको बोला जाता है ठीक है इसके अंदर 173 countries इसके अंदर है और इसकी जो official language है वो Arabic है Chinese है English है French है Russian है Spanish है किती? वो हमारी है World Bank को और जो भी दो हमारी institution बनाए गए थे उसके बाद बात करते है President की President जब इसका बनाया गया था पहले कौन था Jim Yong Kim ठीक है ये नाम है Ying Yong Kim तो आप लोगों ने याद रखना है ये World Bank का President था उसके बाद जो Present का जो President है वो कोन है हमारे David Malpass ठीक है President है जो Present वाले ये रेडवाल आपको याद करना है कि जो दोनों में से कोई भी आ सकता है आप देख लेना कि President कौन है World Bank के फिल हाल में David Malpass इनका नाम है ठीक है Present Organization है World Group के अंदर Parent Organization है जो इसका मतलब जहां से निकल करके बनाया है किस तरीके का इंस्टिटूटेन है क्या करता है देखो An International Organization Dedicates to the Provide Financial and Advise and Research to the Development Nation to aid their Economic Advancement ये जो सारी की सारी बात की जाती है कि जो आप लोगों की ये Developing Nation है देखो एक तो था Developed एक होता Developing एक होता Underdeveloped Developed वो कंट्री होती है जो पूरी तरह Develop कर चुकी होती है जैसे USA, America है इंग्लैन बरिखेर है जो भी है बहुत सारी कंट्री है और दूसरी बाकत है Developing कंट्री जिस तरीके की हमारी कंट्री है हम देरे-देरे develop कर रहे है चाइना धीरे-धीरे ड्वैल्प कर रहा है और अंडर ड्वैल्पिंग कंट्री बहुत सारी ऐसी कंट्री है जहां पर भी खाने के भी मतलब दुविदा है कि खाएं कैसे ठीक है ना मतलब बहुत जादा पावर्टी है वहाँ पर बहुत जादा ग्रीबी है खाने के लिए भी अडवाईस देता है उनको रिसर्च करता है उनके लिए अच्छी उच्छी भी किस तдеक्रिकाइब हो सकते हैं कंट्रीज और forts और कैसी और कॉवर आल एक्टमिक करता है यह जो को आप लोगों का डहर एक्टमेंट है ना तुछ उस को क्या करता है यह पूरा तरीके से ड्वेल्प करना चाहता है वर्ल्ड बैंक होता है यह क्या करता है वर्ल बैंक होता है यह जो भी developing country है या नीचे वाली country है या जो world bank के अंदर one eight nine जो country है जो इसकी member country है उनकी help करता है उनको financial sport के साथ साथ technical assistance sport भी देता है तांकि वो ज़्यादा से ज़्यादा technique की सहता से भी क्या हो जाएं develop हो जाएं उनको इस तरीक़्ी के development program के अंदर involve करता है तांकि हर country जो इसकी member country है वो develop दीरे-दीरे हो जाएं उसके बाद बात करते हैं कि world bank के दो mission है ठीके न world bank के दो mission है कौन-कौन से mission है याद रखना है सबसे पहला जो mission है reduce poverty in the global पूरे world के अंदर है जो भी इसकी member countries है उस global के अंदर है पूरे world के global की चाहिए इसकी member country है या नहीं है एक्स्ट्रा जो country भारवाली है उनकी भी यह help कर देता है कि poverty है जो ग्रीबी है उसको कम किया जाए ज्यादा तर तो जो member country है उनका ज्यादा ध्यान रखेगा क्योंकि वो इसके अंदर मतलब member है इनका तिक है उनका ज्यादा ध्यान रखेगा दूसरा जो काम है वो क्या है improve the living standard leaving मतलब जीवन जीने की जो एक तरीके का level होता है ना उसको अच्छा बनाना जब पवर्टी की बात आती है खाना पीना मिलेगा अच्छा दवाई पहनना खाना जो common necessaries हमारी होती है जो needs होती है ना उनको fulfill करने में वर्ल्ड बैंक अपनी countries की help करता है अगर कोई natural crisis बगएरा आ जाते है ठीक है ना उनके अंदर भुकंप आ गया यहां कोई भी बाड बगएरा जो इसके मतलब member countries की उनकी भी help करता है उनका जो living standard है उनको improve करता है और जो poverty उसको क्या करता है global level के उपर reduce करना चाहता है उसके बाद बात करते हैं ता world bank provide low rate का जो interest होता है ना low interest loans low interest loan देता है यह interest free credit भी देता है grants भी देता है देखो यहां बाद दो बाते हैं एक तो होता है low rate का जो interest है या loan है low interest rate का जो loan है वो आपको world bank देता है दूसरी बात यहां पर क्रेडिट्स की ब्याज मुग मतलब आपको पैसे तो वापिस करने पड़ेंगे यहां पर तीन चीज़ें आपको तीनों के बारे में बता देता हूं सबसे पहली बात अगर देखी जाए low interest loan की है मतलब आपको interest भी पे करना पड़ेगा और principal amount भी पे करनी पड़ेगी लेकिन जो आपकी interest की rate है वो low है ठीक है और दूसरी बात आती है interest free credit मतलब आप लोगों ने only यहां पर principal amount world bank को वापिस करनी है ठीक है एक limit के अंदर तो तभी interest pay नहीं करना और number तीसरे पर आती है बात grants की grants होती है जो आपको जैसे आपके country के अंदर भुकम पाग या बाढ़ आगी उससे कोई भी आपको मतलब छती पूर्ती हुई है ठीक है ना जो भी आपको हानी हुई है ना उस time पर जो लोस हुआ है उसके लिए cover करने के लिए आ आपको पैसे ही पैसे देगा नहीं grants are designed on the facilitated development project आपको देगा लगा करके यहां पर क्या किया जाता है innovation किया जाता है cooperation between the organization and local जो आपकी stakeholder है मतलब सारी country के जो लोग होते हैं उनको आपस में मिल जूल कर चलना सीखाता है एक तरीके से उनकी जो country उसको develop करने के लिए project लगाता है participation वाले project लगाता है ताकि उस current जो आपकी country है उसका जादा से जादा क्या किया जा सके development किया जा सके these loan are for education यह इन के इलावा देखो development के साथ साथ तो loan देता ही देता है ठीक है इसके इलावा भी loan देता है किस चीज़ के लिए education purpose के लिए health के लिए infrastructure के लिए communication के लिए भी आपका जो communication है आपके देश के अंदर जो भी अच्छी technology use की जाए 5G आ जाए ठीक है इस तरीके से जो many other purpose के लिए भ loan नहीं देता है वो education purpose, health, infrastructure, communication, technology, ITC बोल देते हैं ना ICT बोल देते हैं जिसको information communication technology तो ICT बगारा के लिए यह loan प्रवाइड करता है अपनी member countries को unlike other financial institution है जो इसके अंदर है मतलब यह क्या करता है अधर जो financial institution है उनके खिलाफ काम नहीं करता लेकिन उनसे उल्टा काम करता है यह जो non profit operation में काम ज़्यादा करता है मतलब हर बंदा profit तो चाहता ही होता है लेकिन जो इनका काम है ना यह पूरे के पूरे जो one eight nine country उने मिलकर के बनाया world bank को तो उस time पर जो इनका जो main मकसद है वो profit कमाना नहीं है वो help करना है poor countries की गरीबी को खतम करना है poverty को खतम करना है और country का development करना होता है उसके बाद बाद करते हैं international bank for reconstruction and development जिसका दूसरा नाम क्या है आप लोग का world bank की जिसको बोला जाता है ठीक है इसका जो main मकसद है इसका क्या है जो मतलब बाद में इसका नाम धीरे-धीरे बदल करके world bank रख दिया पहले जो इसका नाम था aim to reduce poverty को reduce करता है middle जो income है ठीक है या उनको मतलब middle income वाले लोग है ठीक है उनको मतलब सलाव गएरा देता है जो भी किस तरीके से उन्हें चलना है या credit जो आपकी वर्थी होती है ना poorest countries होती है उनको credit देता है मतलब उनको उधार देता है world bank ठीक है promoting sustainable development जो आपके sustainable development गोल है ना उनके according भी काम करता है world bank ठीक है ना ताकि country एक तो develop हो और साथ में किसी भी तरीके का ना आपकी country के अंदर जितना भी development वो sustainable development होना चाहिए ऐसा नहीं है कि सारे के सारी country के पेड़ पोदे का और पूरे का पूरा country को लकडी का बना दिया ऐसा नहीं होना चाहिए sustainable development है कि पेड़ पोदे भी लगाने है साथ में आने वाली जो generation है उनको भी पता लगे कि यह system था हमारी country के अंदर तो sustainable development के through आपकी country के जो poorness है उसको खतम करता है आपको credit देता है आपको loan देता है आप investment करो अगर आपको loss होगा तो हम आपका loss है उसको cover करेंगे risk management है उसके product देता है आपको risk management वाले product आपको चलाता है ताकि आप क्या होगा कि आप जितने भी product बना रहे हो अगर उसके अंदर risk आएगा तो management उनकी यह करेंगे ठीक है यह आपको उनके उपर मतलब जो भी घाट होगा उनके उपर आपको हेल्प करेंगे एन एनालेटिकल एडवाइजरी सर्विस एनालेटिकल होता है सारी चीज़ों को अच्छे से चानवीन करके विशलेशन करके अच्छे से उसके ऊपर एडवाइज देता है आपको कि भाई ये काम अगर आप करोगे तो इसके अंदर कंट्री को ज़ादा फैदा है यह करोगे तो आपको इतना नुकसान भी हो सकता है तो उन चीजों के लिए भी आपको हैल्प करते है जो वर्ड बैंक है वह एनालेटिकल एडवाईजरी सर्विस के रूप में या टेकनिकल एसिस्टेंट के रूप में आपका हैल्प करता है आ से पैसा लगाता है वहां से पैसे को कठा करता है दूसरी बात इस बिकम वन ओफ दा मोस्ट इस्टेबलिश ब्रॉविंग सिंस इशू इट्स फर्स्ट बॉंडिंग सबसे पहला जो बॉंड था ना वह वर्ल्ड बैंक ने कब लॉंच किया था अपना या कब इशू किया था 1947 के अंदर दा फस्ट जो बॉंड था वो किसके द्वारा किया गया था टू फिनेंशल दा री कंस्ट्रक्शन ओफ इरोप के लिए उन्होंने सबसे पहले जो क्या था क्या किया था एक तरीके का बॉंड जो इशू किया था उसके ऊपर लोगों से पैसे लिये थे फिनेंश कश्रिद होती है उच्छ प्रति इंकमवाली कंट्री होती है उनसे उदार देता है मतल estře customers के पास पैसा ज्यादा है लोगों के पास पैसा करते हैं कि लैंडिंग करवाता है पैसों की उसके बाद बात करते हैं इसके निर्मान करने के लिए उसको री कंस्ट्रक्षिन करने के लिए ग्रांट देता है कों देता है वर्ल्ड बेंक देता है जी उसके बाद granting development loan to the under development country जो country अभी एव इकसी देशों के अंदर आती है और इसकी member country ए वन एट नाइन member country के अंदर आती है जो भी और वो under development के अंदर चल रही है उनको भी developmental loan provide करता है नमबर तीन पर बात करते हैं providing loan to government for agriculture, irrigations, power, transports, water supply, education, health देखो जो भी आपकी countries हैं उनको क्रीशी के लिए, चाही के लिए, बिजली के लिए जो आपका transportation है आपका उनके लिए ठीक है जो आपकी water supply, education, health है ठीक है उन सारी चीज़ों के लिए शिक्षा स्वास्ते के लिए यह आ देता है, loan provide करता है, providing loans to private जो concern for the specific जो projects होते हैं, specified जो project होते हैं, देखो कई बार क्या होता है, जो आपकी countries होती हैं, countries के अंदर बहुत अच्छी private companies होती हैं, जो अगर उसके उपर पैसा लगाया जाए ना, यहां वो loan लेकर काम करें, तो बहुत अच्छा develop कर सकती हैं अपन इमेज भी बना सकती हैं, और साथ की साथ वो country को develop भी कर सकती हैं, तो उनके लिए भी यह loan provide करते हैं, एक private concern है, जो private provision के लिए, निजी संस्ताओं को भी यह रिन provide कर देते हैं, उसके बाद बात करते हैं, promoting foreign investment by granting loan provide by the other organization, यह क्या करते हैं, आपको help करते हैं, आपको क्या करते हैं, किस चीज में help करते हैं, सर, यह बात में help करते हैं, कि आपकी जो country है, उसके अंदर आपको foreign investment के लिए help करते हैं, कि आपकी country में आकर कि कोई बंदा FDI करे, या आप दूसरी में जाकर कि किसी country में foreign direct investment करोगे, तो आपको वहां से अगर loss होगा, तो उसकी guarantee देता है, loan दे लेगा कि अगर आपको किसी भी तरीके का loss होता है, तो हम आपकी guarantee लेते हैं, हम आपको loan प्रवाइड करेंगे उस चीज को cover करने के लिए, उसके बाद बात करते हैं, and carries the industrial development of the under, कि जो आपकी industrial development है, under development countries के अंदर उसको जादा से जादा promote किया जाता है, economic reforms है, उनको भी जाद से जादा सुधारा जाता है, मतलब जो आपका आर्थिक विकास है, एव इकसी देश के अंदर बहां पर अध्योगीक विकास को बढ़ोतरी दी जाती है, बढ़ाया जाता है, विकास किया जाता है, और साथ में क्या किया जाता है, उनको loan भी प्रवाइड किया जाता है, providing the technical economical and monetary and advice to the member countries for the specific project, यह आपको help करता है, प्रवाइड करता है, technical, economic and monetary advice to the member country for the specific project, आपको एक specific project के लिए help करता है, उसके बाद बात करते हैं, यहां पर की और परपस क्या है, to provide long run capital to member country for the economic reconstruction and development, देखो, सबसे बड़ी बात बता देता हूँ, जो world bank है, वो आपको long run capital देता है, अपने member countries को, चाए वो economic development के लिए लें, चाए investment के लिए लें, चाए अपना industrial development के लिए लें, या educational development के लिए, infrastructure के लिए, किसी भी चीज़ के लिए लें, उनको long run, मतलब world bank है, जो long run के लिए क्या करता है, capital provide करता है, जो IMF है, वो क्या करता है, short term के लिए क्या करता है, आपको long provide करता है, ये बात आपको याद रखने है, to include long run, जो आपका capital investment for a soaring balance of payment है, उसके लिए भी आपकी help करता है, world bank, कि आपका balance of payment है, उसको equilibrium करने के लिए, balanced करने के लिए, international जो trade है, उनके अंदर जो भी आपका घाटा यहाँ, आपको किसी भी तरीके का आपका balance of payment है, disequilibrium हो जाता है, तो वहाँ पर भी आपकी world bank help करता है, उसको cover करने के लिए, ticket to provide the guarantee for loans, grants to the small and large unit to the project, जो member होती है, हमारी country, उनके अंदर कोई भी बड़ा आपने project लगाना, छोटा project लगाना, उनके लिए आपको granted loan provide करती है, ठीक है, आपको चाहिए कि कितने भी बड़ी आप कोई भी establishment करने लगे हो, किसी भी चीज़ का कोई project लगाने लगे हो, तो उसके लिए आपको guarantee देंगी, ठीक है, to ensure the implementation of development project, so as to bring about the smooth, आपका जितना भी काम है, smoothly चलना चाहिए, ठीक है, आपका किसी भी तरीके का किसी भी मतलब जो भी आपके सामने अर्दविवस्ता के अंदर किसी भी तरीके की वार चल रही है, तो फिर भी आपका काम नहीं रुकेगा, ठीक है, इस तरीके का project आपको लगाने के लिए, वर्ड बैंक बोलता है, दूसरी बात यह है कि peaceful economy आपको चाहिए, ठीक है, जाकर कि वो अपना धरना दे रहे हैं, उसी तरीके से इन्हों ने बोला कि शांती पूर्वक आप अपना system है, उसको चला सकते हैं और दूसरे वर्ड के साथ भी अगर आपका किसी भी तरीके का जगड़ा चल रहा है, तो उसका नहीं करना आप लोगों ने, ठीक है, शांती गेश की क्या होगी की पूरी की पूरी development होगी और साथ में हमारा जो ऐसा मान के चल सकते हो की हमारी country की जो assets हैं, उनके अंदर बढ़ोतरी होगी, वो बढ़ेंगी, जितना बढ़ेंगी, रोजगार मिलेगा लोगों को unemployment खतम होगी, उस तरीके के काम है जो World Bank करता है, उसके providing guarantee, then IBRD provide loan for the productive activity, productive activities के लिए ये consideration, condition बगएरा रखकर कि आपको loan बगएरा देता है, ठीक है, कुछ शर्तों के अनुसार अगर आपका जो private capital आपको नहीं मिलती, तो IBRD आपको अपने under record loan परवाइड करवाता है, लेकिन productive activities होनी चाहिए आपकी, ठीक है, फाल्टू का काम नह है, कि PUBG निकालनी है, सर जी, हमें loan दिलवाद हो, ऐसा काम नहीं करना, productive हो जो देश का पूरे का पूरा economy उसको development करे, उसके बाद बात करते हैं, why it came into existence, वर्ड बैंक आया, क्यों आपको पता है, कि जब second world war हुआ था, उसके बाद fund arise करने बहुत ही जरूरी हो गे थे, बहुत है गया था, यह तो मैंने पहले बता दिया, और यहां पर एक बात और बता देता हूँ, the international bank for reconstruction and development was the first multilateral development bank, इसको आपने याद रखने की बहु पक्षी है, विकास bank इसको बोला जाते है, multilateral bank भी इसको बोला जाता है, मैं highlight करना भूल गया, PDF के अंदर आपको मिल जाएगा, क कि जो international bank of reconstruction था, IBRD था, उसको क्या बोला जाता है, multilateral development bank बोला जाता है, before world war second head to end, ठीक है न, यूज समापत सोने से पहले इसको बोला जाता था, ठीक है, उसके बाद बात करते हैं, कि जो आप लोगों का world bank था, इसके पिछे किस बंदे ने क्या किया, या कौन कौन बंदा इसकी जो स्थापना करने वाला है, बनाया किस-किस बंदे ने था, Harry, Defter, White and John Kenny, ठीक है न, Kenny, इन दो लोगों ने बनाया था, Harry, Defter, White बोला जाता है इसको, and John Kenny इसको बोला जाता है, ठीक है, इन लोगों ने बनाया था कि जो भी आपका international institution stabilize करता था, exchange rate को, and provide a source of financial for the reconstruction and development, जो war के अंदर, मतलब आपका पूरे का पूरा destroy हुआ था, ठीक है, उसके लिए, उसके बार बात करते हैं, what is the Britain Wood Conference, Britain Wood Conference क्या थी, कि एक July से लेकर, by या 25 July से तक चली थी, 1944 के अंदर, और वहाँ से निकल करके, वहाँ पर क्या था, contains the 730 जो dedicated for all country सी, जो हमारी 44 country थी, ठीक है, उनके nation आये थे, और साथ में जो प्रतिनीदी थे, उसको करने वाले वो कितने थे, 730 dedicates थे, 44 कंट्रियों के, तो इसके अंदर जो एक July से लेकर के, बाइस जुलाइस तक 2014 के अंदर एक conference हुई थी, Britain Wood के अंदर, तो उस conference के अंदर रहकर कि इसको बनाया था, और वहाँ पर क्या हुआ था, जो आपका पूरा का पूरा system था, वो निकल करके आया था, यहाँ पर मैंने आपको बताया था, create two major institute बन कर आये थे, एक तो world bank के जिसको IBRD जी बोला जाता है, जिसको I, क्या बोला जाता है, IBRD जिसको बोला जाता है, और साथ में क्या था, world bank निकल कर क्या था, world bank क्या था, long term का loan देता है आपको, किसके लिए जो आपकी distressed to your economy and member country जो भी इसकी है, मतलब पूरी की पूरी, जो युद के अंदर हमारी economy है, destroy हो चुके है, उसके लिए long run का जो आपको loan प्रवाइड कर था, IMF क्या था, grants देता था and the short term loan for the develop of the cyclical disturbance, मतलब जो cyclical disturbance होती है हमारी, मतलब अलपकालिक रिंड देता है अपने को, कहां जो आपकी cyclical disturbance होती है, disturbance तो कौन सी होती है, BOP के अंदर, मतलब आपका BOP है, जो क्या हो चुका है, एक दम से disequilibrium हो चुका है, उसके लिए ये क्या देता है, आपको grant देता है, IMF, ठीक है, उसके बद objective की बात करते हैं, सर जी, objective क्या क्या हो सकते है, हमारे world bank के, world bank के जब objectives की बात करते हैं, objectives के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, निकल करके, सबसे पहले तो बात करते हैं, किसकी सबसे पहले बात करते हैं, reconstruction and development, world bank आपका किसलिए बंदा था, reconstruction and development करने के लिए, जो second world war के after, जितनी भी country क्या होई थी, destroy होई थी, उसके नंबर दो पर बात करते हैं, कि जो encouragement करता है, to the capital investment को, capital investment countries के अंदर उसको ज़्यादा से ज़्यादा promote करता है, नंबर तीन पर बात करते हैं, कि जो establish करता है, peace time economy, मतलब शांती काल वाली, शांती काल वाली economy को stopना करता है, कि अगर आपका दूसरे देशों के साथ किसी भी तरीके का काम चल रहे हैं, उसके अंदर आपको पूरा प्यार से रहना है, ऐसा ना हो कि आप बंब गोले चला दो, पहले के जैसा नहीं है, अगर आपका किसी कंट्री के साथ कोई जगडा चल भी रहा है, तो उसको मतलब सुलजा लें, पीस time economy इन्होंने provide करनी है, पूरे वर्ल्ड के अंदर member countries को, उसके नंबर चार पर बात करते हैं, encouragement to the international, जो आपका international क्या होता है, जो इंटरनेशलन ट्रेड होता है, जहांपा ट्रेड लगेगा, इंटरनेशलन ट्रेड है ना, उसको बढ़ावा देता है, जो encouragement करते है, इंटरनेशलन ट्रेड के अंदर जब भी आप क्या करोगे, investment भी कर सकते हो, इंटरनेशलन के साथ, दूसरे लोगों के साथ, क्या होता है, जो आपका leaving of standard होता है, जब इंटरनेशलन ट्रेड करते हो, तो leaving of standard आपका improve होता है, चिचची good sand आपको मिलती है, environment protection का भी आप कर लो, economy destroy कर तो आपको पता ही है कि world bank का आपको देई देगा, तो इनकी भी कुछ term and condition है कि जो आपका environment है ना, उसको सुरक्षित रखना है, ऐसा development नहीं करना, जो environment को harmful करे, development तो हो जाएगा, लेकिन उसका फाइदा क्या है, sustainable development की बात करते है, ठीक है, environment production का भी ध्यान रखत है, infrastructure development करते है, infrastructure development क्या होता है, infrastructure development होता है, जहां पर देश के अंदर क्या होता है, कि उसकी अदोस रचना, जैसे सडकें बनवादी वहाँ पर ठीक है, इस तरीके की, उनके लिए भी रियाइति जो रिन है, आपको देता है, world bank आपको क्या करता है, उनके लिए, कम rate of interest के उप उपर आपको रिम देता है, उसके बाद बात करते है, loan of for meeting, मतलब meeting करता है, deficit in the balance of payment, balance of payment के लिए, long run के लिए आपको क्या करता है, loan provide करता है, जब आपका balance of payment, इकलिव रिम हो जाता है, balance of payment की वीडियो मैंने already मेरे YouTube चैनल पर डाल दी है, description में आपको link मिल जाएगा, नहीं जिसको पता तो 8295103595 के उपर आप मुझे message कर सकते हो, आपको क्या दे दूँगा, मैं इसका link provide कर दूँगा, ठीक है, आपको इसका link provide कर दूँगा, तांकि आपकी preparation और भी अच्छी हो जाए, 8295103595, ठीक है, यह मेरा WhatsApp नंबर है, और टेलीग्राम पर, economical development की बात करता है सरदी, economical development क्या होता है, economical development के अंदर पूरे के पूरे ही जो country हमारी, उसका economical development किया जाता है, जो financial रूप से होता है, उसके बाद बात करते है, providing financial aids, मतलब आपको financial सहता परदान करता है, settlement of distribute, settlement मतलब आपका दूसरे देशों के साथ किसी भी तरीके का जगड़ा चल रहा है, तो world bank पीच में, मतलब midatory का काम करके आपका पूरे का पूरा जो भी जगड़ा चल रहा है, उसको settlement करता है, उसके बाद advisory assistance मैंने आपको बोला था, ये analytical and advisory assistance का भी काम करते हैं, आपको इस तरीके की साहता देता है, इस तरीके की advice देता है, ताकि आपका जो country है, वो ज़्यादा से ज़्यादा develop करें, उसके अंदर अच्छे project लगाए जा सकें, उसके बाद बात करते हैं functions की, function क्या हता है, provide the technical assistance, आपको ICT बगएर का assistant है, communication जो आपका structure है, उसको अच्छा कर देता है, या पूरी की पूरी ऐसी technology देता है, जिससे आपकी economy जल्दी develop करने लग जाती है, advances loan लोन बगएरा देने लग जाता है, मतलब loan बगएरा आपको provide करता है, loans के अंदर अगर बात की जाए तो आपको direct loan भी दे सकता है, guarantee loan भी दे सकता है, अब आप लोगों को जिनको नहीं पता तो मुझे comment कर देना, मैं आपको बता दूँगा, direct loan यह होता कि आप किसी भी, चलो बताई देता हूं, advanced loan की बात करते है, अडवांस loan में तीन त्रीके की चीज़ें आती है, सबसे पहले किस की आती है? direct loan की बात होतासरगी, direct loans की जब बात करते है, direct loan ऐसे होते हैं कि जब जो हमारा वर्ल्ड बेंक है ना, आपके, जो आपके खुले कोश होते है ना, जिस त् गहरा लेकर देता है उदार दिलवा सकता है आपको किसी प्राइविट बंदे से दिलवा देता है जो आइंड का क्या होता है दोनों को मिला करके जो आपका ड्रेक्ट एंड गरंटी है उनमें से मिला करके आपको जब लोन दिलवाता है तो वह होता है अडवांस लोन की इसके door 있습니다 आपको कोडिनेट करके रखता है डिवाल्पेंड इस्सिस्टेंटके तरीके से मतलब ये लगा के रखोकर आपका जो यह इंडिया ख्लब अपने बहरत बिनाया गया था 1950 के अंदर क्या बनाया गया था एड इंडिया जो आपका एड इंडिया कलब बनाया गया था ठीक है एड इंडिया कलब बनाया गया था ठीक है ये नहीं आएगा एड इंडिया जो कलब बनाया गया था 1950 के अंदर बनाया गया था जो आपका पूरे का पूरा ऐसा लगा ले हो कि अंडर किसके चलता है वर्ल्ड बैंक की अंडर चलता है लेकिन पूरा अपने देश को संभाल के रखता है अपने देश को इस तरीके से चलाता है कि हमारे जो कोडिनेट रहे कर चले पूरे का पूरा जितनी भी term and condition है उसके अच्छा हो उसके बाद agriculture and rural development के लिए help करता है आपको बता है गाओं के अंदर school बग्यारा बनवाने के लिए ठीक है यहां जो भी आपका मतलब गाओं के अंदर जो क्रिशी का काम है उसके लिए क्रिशी और विकास अंतराश्ट्री है आपको पता है कोस्ट चलाया गया था उसके अंदर भी पूरे का पूरा सिस्टम ये करता है उसके बाद coordinate the development assistant second time आगया उसके बाद बात करते हैं कि यहां पर assistant प्रवाइड करता है कि इसकी financial के लिए welfare के लिए institution बनाता है आप जहां पर जादा से जादा welfare करते हो ना यहां से जादा मतलब ऐसा मान के चलो कि जो आ सास में development के लिए वहां पर यह लोन प्रवाइड करता है financial help करता है कंड़क्ट करता है एकनोमिकल रिसर्च जहां से आपको रिपोर्ट से मिल जाता है पता लगता है कि कौन सा infrastructure use किया जाए ग्रीबी को कैसे दूर किया जाए मतलब एक तरीके का आपके पास इंडेक्स आ जा वर्ल्ड बैंक ग्रूप है उसके अंदर अपनी सब्सीडरी को क्या कर देता है मतलब एक क्रीके से स्टैबिश कर देता है जिस तरीके से आई एफसी है इंटरनेशनल फिलैंशल कोर्परेशन है इस तरीके की जो आपकी सारी की सारी international development association है मीगा होगी इनको आगे वाली वी सक्सेस के सक्सेस यहां अचीवमेंट कौन-कौन से हैं देखो जब बात करते हैं वर्ल्ड बैंक के जो अचीवमेंट यह सक्सेस की तो यह क्या करता था इंक्रीज करता था किस चीज को इंक्रीज करता था कैपिटल को आपको पता है यह फिनेशल मार्किट है जो इंटरनेशल तेकनिकल हेल्क वी आपको पर्वाइड करता है थर्ड विंडो स्कीम क्या होती है थर्ड विन्डो स्कीम क्या होती है आपको पता है कि जब आपका जो अल्पवि सी देश हैं अंडर ड्वेल्पमेंट कंट्री हैं या जो आपकी developing country है जो धीरे दीरे develop कर रही है थिक या अंडर development country है अगर माहाँ लो world bank के पास अगर किसी भी परकार का उनका लोन जो एप रेप्ट रहते है ठीक है world bank के पास इतना पैसा नहीं होता उस टाइम पर कि वो उस country को लोन प्रवाइड कर सके तो यह क्या करता है अपनी अधर जो इनके institute बनाए गया है मीगा हो गया तिक है यह आई डी ए है सबसे जादी बात करते है आई डी ए की तिक है जो वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर की काम करता है आई डी ए के अंदर international development association है जो कि अगर वर्ल्ड बैंक के पास किसी भी तरीके से लोन की कमी रह जाती है तो दूसरी संस्थाओं से ले करके थर्ड विंडो स्कीम का यूद करके आपको लोन प्रवाइड करता है उसके बाद बात करते हैं कि की को कोडिनेशन फॉर दा लैंडिंग एक्ट प्रवाइब भी को खतम करता है एंड कंछा एटैनिंग देता है मतलब इंटरनेशल जो फिनैंशील को प्ञेशन इंच इंका वो इसके इंटर World Bank के जो Groups हैं उसके इंदर चलता है IFC बोला जाता है या इसके इंदर International Development Association है IDA जो मैंने अभी बिताया है या मीग है Multilateral Investment Guarantee Agency इसको बोला जाता है इसके इंदर जो इसके Success जो Achievement है और दूसरा एक और भी था जिसका क्या नाम था इसका नाम था हमारा International जो Control for Settlement for Investment Distribution जिसको क्या बोला जाता है IFC SID एक बार और यह मैं आपको World Bank Groups के अंदर करवाऊंगा International Control for Settlement for Investment Distributions का नाम है तीक है यह चीज़ें आपको इसके अंदर cover की हैं जो इसकी Success के अंदर है उसके बाद बात करते हैं Failures की अब देखो कोई भी चीज़ है जितनी मरजी अच्छी हो कुछ ना कुछ तो उसके Failures होते ही है तीक है उसी तरीके से जो हमारा World Bank के IBRD है इसके भी कुछ ना कुछ हमारे Failures सामने निकल करके आए हैं सबसे पहले in educate financial help मतलब यह आपको मैंने पहले ही बताया था भी कि यह third window scheme का यूज़ करता है दूसरों से मतलब अगर इसके पास ना हो तो लेके देता है कई बार क्या होता है कि इसके पास proper पूरी जो financial की जुरूरत होती है वो यह नहीं प्रवाइड कर सकता सबसे बड़ा इसका failure है कि time के ऊपर आपको पूरा आपको अलप विक्षी देश है जो आपके under development country है उनकी अवस्ता में आपको यह loan नहीं प्रवाइड करता और यह सिर है ना उनको तो एक मिनट में देदेगा भेद भाव करता है भेद वाव पूर्ण विवार करता है जो वर्ड बैंक है ना अगर इंडिया ने लोन मांग लिया तो इंडिया को तो वही दस request करने पर देगा जो ज्यादा अमीर country है उनको एकदम से मतलब बोलो की पास है आपक इसके बाद बात करते हैं high rate of interest on commercial credit अगर आप commercial credit की बात करते हो ना तो इसके ऊपर commercial के according देखा जाए तो इसकी rate जो interest की rate है वो high रहते है उसके बाद बात करते है high rate of interest और commercial यह तो आ गया था उसके बाद defective loan policy defective loan policy यह है कि आपकी ज़्यादा rigid है ठीक है ना rigid जो आपकी मतलब सकत है कठीन जो policy है इसकी रिन लेने की जो policy है न वो ज़्यादा कठीन है मतलब ऐसा आप मान सकते हो कि आपने रिन लेना है तो काफी time लग जाता है उसके अंदर इसके document पूरे करो यह करो वह करो बात करते हैं loan of limited objective, limited objectives के लिए loan है, ज्यादा तर किसके लिए reconstruction and development के लिए, यह ज्यादा से ज्यादा poverty खतम करने के लिए, इनके लिए जल्दी loan देते हैं, बाकी चीज़ों के लिए आपको loan प्रवाइड करने के लिए बहुत ज्यादा, चक्र काटने पड़ेंगे, formalities पूरी क करनी पड़ेंगी, बाता नहीं किसके किसके stamp लगानी पड़ेंगी, वो चीज़ें होते हैं, repayment of the loan in the foreign currency, आपको हमेशा जो loan लिया है, उसको किसके अंदर repayment करना है, वो foreign currency के अंदर ही आपको payment करना है, foreign currency बोलें तो, जो आपके dollar चलते हैं, USA का जो dollar चलता है, उसके अंदर यह आपको क्या करना है, उसकी currency के अंदर ही आपको repayment करनी पड़ेगी, in France, मतलब दूसरी बात यह कि domestic affairs होते हैं, उसके अंदर भी यह दखल देता है, ठीक है, इसकी interference रहती है, कि इसके अंदर जो domestic affairs होते हैं, कि आपकी country को यह करना चाहिए, वो करना चाहिए, जितनी भी इसकी member country है ना, जो under development है, उनको बोलता है, यह project लगाओ, वो लगाओ, धक्के से ही गले डाल देते हैं, ठीक है, तो यह बाते हैं, आपको याद रखनी है, यह इनके failures थे, ठीक है, तो I hope कि आपको अच्छे से समझ आई होगी यह class भी, तो thank you all friends, मिलते हैं next class के अंदर, next class आज ही आपको मिल जाएगी, जो world bank के groups के ऊपर है, ठीक है, तो मिलते हैं next class के अंदर, thank you all friends, take care, bye bye